हम लोग का कंप्यूटर या लैपटॉप में आ, हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं। उस ऑपरेटिंग सिस्टम में हम लोग का Windows 10 हो या Windows 7 हो। विंडोज़ का 7 तो खैर आपको पता है Windows 7 का जो अपडेट है वो विंडोज़ का तरफ से बंद किया गया है और विंडोज़ जो 10 है अभी तक फ़िलहाल हम लोग को अपडेट देते रहता है और हम लोग उसको अप टू डेट करते रहते हैं। लेकिन अप टू डेट करने का टाइम कुछ एरर शो होता है, जो कि एरर आपको दिखा देता हूँ, एस कुछ इस टाइप का एरर आपको शो होता है। सबसे पहले आपको ऊपर में शो हो जा रहा है Windows Update फेल्ड और उसका नीचे आपको शो हो रहा है your device is missing important security and quality fix. तो इसको कैसे फिक्स किया जाए या इस अपडेट को कैसे ठीक किया जाए वही दिखाएंगे इस वीडियो पे। हेलो गाइस, मेरा नाम है सौरभ, UltimateDot में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आप इस वीडियो पूरा एंड तक देखिए, क्योंकि आप कोई भी पार्ट स्किप कर जाओगे तो आपको ये वीडियो समझ में नहीं आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है ट्रबल शूट में, क्योंकि हम लोग का विंडोज़ में बहुत सारा प्रॉब्लम आता है, तो हम लोग पहले वो ट्रबल शूट में जाके ही उसको फिक्स करने के लिए कोशिश करते हैं, वो नहीं होता तब हम लोग दूसरे स्टेप जाते हैं। चलिए खैर हम लोग जाते हैं ट्रबल शूट का सेटिंग्स में एंड आपको जाना है विंडोज़ में एंड टाइप करना है ट्रबल। एंटर करने के बाद आपको ट्रबल शूट ओपन हो जाएगा और उसके सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडिशनल, आपको इस एडिशनल पे आपको जाना है एंड जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा Windows Update, आपको इसको सिलेक्ट करना है एंड सिलेक्ट करने के बाद जो है रन ट्रबल शूटर, आपको इधर क्लिक करना है। क्लिक करने से आपका जो कारण से आपका अपडेट नहीं हो रहा था कुछ दिक्कत का वजह से, तो पहले तो ट्रबल शूट डिटेक्ट करेगा कुछ प्रॉब्लम या इशू कुछ है क्या नहीं, और उसका रीज़न आप देख सकोगे कि कुछ डिटेक्ट होगा। देखिए अभी तो फिलहाल मैसेज का आ चुका है troubleshoot could not identify the problem, मतलब ट्रबल शूट से मेरा जो प्रॉब्लम है फाइंड नहीं हुआ है, मतलब वो सॉल्व नहीं हुआ है। तो इसको खैर इसको मैं क्लोज कर दे रहा हूँ एंड इसका बाद आपको चेक करना है अपडेट में जाके वो अपडेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो उसके बाद मान लीजिए आपका अपडेट नहीं हो रहा है, तो उसके बाद आपको जाना है ना विंडोज़ में एंड टाइप करना है एम एस कॉन्फिग। आ चुका है ऑलरेडी सिस्टम कॉन्फ़िगर, आपको जाना है सिस्टम कॉन्फ़िगर में। आपको आने के बाद आपको एक टैब मिलेगा जो है सर्विस, आपको सर्विस में आपको आना है एंड सर्विस में आके आप करना है हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विस पे करना है टिक। टिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको करना है disable all, then apply, then okay. उसके बाद आपको रजिस्टर मांगेगा, आपको एक बार रजिस्टर देना है। मैं अभी रजिस्टर नहीं देना हूँ तो मैं इसको अभी क्लोज कर दे रहा हूँ। जाना है टास्क बार में एंड करना है राइट क्लिक। उसके बाद आपको जाना है टास्क मैनेजर पे। टास्क मैनेजर पे आने के बाद जो स्टार्टअप ऐप है आपको इसको सबको डिसेबल करके रखना है। तो जो जो मेरा काम का नहीं है मैं अभी इसको डिसेबल करके रख रहा हूँ और बाकी सभी इधर मेरा डिसेबल है, इसको मैं कर दे रहा हूँ।
इसको भी करते रहो। ऐसे करते आपको जो जो ऐप इधर काम में नहीं लगता है उसको डिसेबल कर देना है, क्योंकि देखिए हम लोग का बहुत सारा थर्ड पार्टी ऐप हम लोग यूज़ करते हैं, उस ऐप हम लोग का कहीं ना कहीं हम लोग का अपडेट विंडोज़ का जो अपडेट आता है उसको रोकने के लिए भी कुछ ऐप होता है, तो उसको पहले तो डिसेबल करना है। एंड डिसेबल करने के बाद आपको जाना है Windows Update एंड इधर में आपको आना है, इधर में आप Windows Update में आपको आके आपको सिंपली करना है check for update. Check for update करने के बाद आपको देखना है आपका जो अपडेट है वो पहले जैसा जो जैसी इमेज आपको दिखा था इस टाइप का, your device is missing important security and quality fix, ऐसे कुछ एरर कोड का साथ कुछ आ रहा है क्या नहीं आ रहा है आपको एक बार देख लेना है और अपडेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उसके बाद आपका अपडेट मान लीजिए नहीं हो रहा है, उसके बाद भी एक छोटा सा स्टेप होता है, आपको दिखा देता हूँ। पहले आपको जाना है ना इस लिंक पे, इस पेज पे। इस पेज का लिंक मेरा वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। यह है Windows Reset Update. मतलब क्या होता है, आपका जो हम लोग का जो विंडोज़ का अपडेट है उसको कुछ चेंजेस किया है, हम लोग का हाथ ला के कुछ चेंजेस हो चुका है, तो किस वजह से अपडेट नहीं हो पा रहा है तो हम लोग को पूरा एग्जैक्टली पता नहीं है। तो उसको क्या करना है, आपको Windows Update का पूरा का पूरा रीसेट करना है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल डाउन करके आपको आना है, इधर आपको एक ऑप्शन मिलेगा और डाउनलोड Windows Reset Script, आपको इसको डाउनलोड करना है एंड डाउनलोड हो जाएगा। एक्सट्रैक्ट करना है इसको। इधर मेरे ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट किया हुआ था और, और एक आ चुका है, तो मैं इसको अभी एक्सट्रैक्ट कर लिया है। इसको आपको फोल्डर को ओपन करना है एंड फोल्डर को ओपन करने के बाद फिर से आपको ओपन कर लेना है। ये है bat file, batch file form में है, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली इसको राइट क्लिक करना है एंड करना है run as administrator, then yes. आपको एक सी एम डी की तरफ से एक विंडो आ जाएगा, आप देख सकते हो। तो आपको इधर बोल रहा है press any key to continue. इसको कंटिन्यू करने के लिए कोई भी की आपका कीबोर्ड में प्रेस कीजिए, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद आपका कंप्यूटर में जितना भी वो अपडेट क्यों नहीं हो रहा है, कहीं भी कुछ चेंजेस हुआ था, क्या कुछ थर्ड पार्टी ऐप से आपका जो अपडेट है वो बंद पड़ा है या कुछ ब्लॉक करके रखा है, वो पूरा देख लेगा। देखने के बाद ही आपको जो इधर में आपको थोड़ा सा वेट करना है, वेट करने के बाद आपको एक बार चेक कर लेना है आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हुआ क्या नहीं है। D N S resolve cache, आपको इसको क्या करना है, आपको इसको क्लोज कर देना है या मिनिमाइज कर देना है। उसके बाद आपको फिर से जाना है Windows Update में या चेक फॉर अपडेट में एंड उसके बाद आपको चेक करना है आपका जो अपडेट है वो अपडेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। मेरा ऑलरेडी ये अप टू डेट है, आप लोग को चेक करके देख लेना है ये आपका जो इशू है वो फिक्स हुआ है कि नहीं हुआ है। और मेरा ये छोटा सा वीडियो आपके लिए यूजफुल या हेल्पफुल हो या आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो ज़रूर मेरा चैनल पे सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपका एक सब्सक्राइब या एक लाइक हम लोग का वीडियो करने में मोटिवेट करता है और उसको करना मत भूलिए। Thanks for watching, don't forget to subscribe.